Hi everyone, welcome back to my channel the chef-on. So friends, आज हम इस वीडियो में बनाने जा रहे हैं chocolate milk cake. कढ़ाई में इसे बनाकर तैयार करेंगे बिना किसी अवन के। बहुत ही टेस्टी बनते हैं ये, सुपर सॉफ्ट, मॉइस्ट और स्पॉन्जी बनकर तैयार हो जाएंगे। तो चलिए रेसिपी को शुरू करेंगे। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैं यहाँ पर एक बाउल में आधा कप गर्म दूध ले रही हूँ। एक चम्मच मैंने यहाँ पर विनेगर के लिए है और इसे ना हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। साइड में रख देंगे पाँच मिनट के लिए ताकि जो दूध है ना वो अच्छे से क्रडल हो जाए। तब तक ना हम कढ़ाई रख देते हैं गैस पर प्री हीट होने के लिए, जिसके लिए मैंने यहाँ पर ना मोटे तले वाली कढ़ाई ली है। साथ में बेस में मैंने थोड़ा सा नमक रख लिया है। स्टैंड की जगह पर मैंने कटोरी ली है और इसे ना हम ढक करके दस मिनट के लिए रख देंगे ताकि अच्छे से गर्म हो जाए। और दूसरी तरफ आप देख रहे हैं कि हमारा जो दूध रखा था साइड में वो काफ़ी अच्छे से क्रडल हो गया है। तब हम इसमें ना बाकी चीज़ें ऐड करेंगे, जैसे कि मैं यहाँ पर ना आधा कप ले रही हूँ ऑयल, तो मैंने यहाँ पर ऑलिव ऑयल का यूज़ किया है। आप यहाँ पर रिफाइंड ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं या फिर कोई सा भी ऑयल, बस कोई स्ट्रॉन्ग फ्लेवर का ना लीजिएगा। इसे हमने ना अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसके बाद हम इसके ऊपर एक छन्नी रख लेंगे। इसी के साथ ना मैं यहाँ पर एक कप ले रही हूँ मैदा के, एक चम्मच मैंने Baking powder के लिए है, चौथाई चम्मच ना मैं यहाँ पर बेकिंग सोडा ले रही हूँ, आधा कप मैंने यहाँ पर चीनी ली है। तो नॉर्मल चीनी को ना मैंने ग्राइंडर में पीस लिया था। दो चम्मच के करीब मैंने यहाँ पर Coco powder के लिए है और इसे ना हम अच्छे से छान लेंगे। जैसा कि मैंने पहले भी बताया है कि अगर आप कभी भी ड्राई इंग्रेडिएंट्स ऐड करें तो उसे ज़रूर छान लीजिएगा ताकि इसमें कोई ना लम्प ना रहे और आपको ना मिक्स करने में आसानी हो जाएगी। तो बस हमने इसे छान लिया है और अब मैं यहाँ पर ना इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। इसे ना ध्यान दीजिएगा, आपने ओवर मिक्स नहीं करना है क्योंकि मैं यहाँ पर हैंड मिक्स की मदद से इसे मिक्स कर रही हूँ। आप चाहें तो कट एंड फोल्ड मेथड भी यूज़ कर सकते हैं। तो बस यहाँ पर ना देख रहे हैं आपके हमारा मिक्सचर थोड़ा सा थिक है, तो मैं यहाँ पर एक चौथाई कप के करीब मैंने दूध लिया है। रूम टेम्परेचर पर नॉर्मल दूध है ये और इसे ना हम थोड़ा थोड़ा करके यूज़ करेंगे, एक बार में नहीं ऐड करेंगे, नहीं तो बैटर क्या होगा ना कि पतला हो जाएगा। तो बस हल्के हाथों से हमने इन्हें मिक्स कर लिया है और देखिए बैटर की बिल्कुल फ्लोई कंसिस्टेंसी है। तो यहाँ पर मैं फ्लेवर के लिए Vanilla esseence ले रही हूँ आधा चम्मच और इसे हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो बस हमारा जो बैटर है तैयार हो गया है। यहाँ पर एक चम्मच के करीब दूध रह गया था, तो मैं यहाँ पर बैटर को अब साइड में रख देती हूँ। और इधर ना हम तब तक अपना मोल्ड तैयार कर लेते हैं, जिसके लिए मैंने यहाँ पर सेवन बाई सेवन इंच का मोल्ड लिया है स्क्वायर शेप में। यहाँ पर मैं एल्युमिनियम मोल्ड का यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें तो ग्लास मोल्ड भी यूज़ कर सकते हैं। और इसे ना हमने अच्छे से ऑयल से ग्रीस कर लेना है, या फिर आप चाहें तो बटर पेपर भी लाइन अप कर सकते हैं, या फिर Coco powder से डस्ट कर लीजिएगा, या फिर मैदे से, जो जैसा भी आपको सही लगे। तो मैंने यहाँ पर फूड रैपिंग पेपर से इन्हें कवर कर लिया है और इस पर ऊपर ना अच्छे से ग्रीस कर लिया था ऑयल। और अब हमने ना बैटर को शिफ्ट कर लेना है इसमें। तो मैंने देखा आपने इसमें फैलाते हुए डाला है।
सेंटर से बैटर को नहीं डालना, नहीं तो बेक करते हुए ना ये सेंटर से दब जाएंगे। तो बस इसे हमने दो से तीन बारी टैप कर लिया है। और इधर ना हमारी कढ़ाई काफ़ी अच्छे से गर्म हो गई है। तो इसमें ना मोल्ड को केयरफुली हमने प्लेस कर लेना है और ढक करके ना 35 से 40 मिनट के लिए हम इसे लो मीडियम हीट पर हम इसे बेक होने देंगे। अगर आप इसे ओवन में बेक कर रहे हैं तो प्री हीटेड ओवन में 180 डिग्री पे 35 से 40 मिनट के लिए रख सकते हैं। और इधर ना हम मिल्क सॉस तैयार कर लेते हैं, जिसके लिए एक सॉस पैन में मैं यहाँ पर ना दो तिहाई कप रूम टेम्परेचर का दूध ले रही हूँ। एक चम्मच मैंने यहाँ पर चीनी के लिए है, एक चम्मच Coco powder ले रही हूँ साथ में। और देख रहे हैं ना आपके मैंने यहाँ पर दो चम्मच कंडेंस मिल्क के लिए हैं। और इन सारी चीज़ों को ना अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें कोई लम्प ना रहे। अगर आपके पास ना कंडेंस मिल्क नहीं है तो आप इसकी जगह पर मिल्क पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। अच्छा, अब हम इसे ना मीडियम फ्लेम पर एक उबाल आने तक पकने देना है। इससे ज़्यादा हम इसे नहीं पकने देंगे और लगातार चलाते रहिएगा ताकि पैन की तली पर ना ये लगेगा नहीं। तो बस हमारा मिल्क का जो मिक्सचर है वो बनकर तैयार हो गया है। इसे अब हम ना किसी एक बर्तन में शिफ्ट कर लेते हैं और दूसरी तरफ ना अपने चॉकलेट को मेल्ट कर लेते हैं, जिसके लिए मैंने यहाँ पर ना आधा कप लिया है डार्क कंपाउंड चॉकलेट, साथ में एक चौथाई कप ना heavy whipp cream के ले रही हूँ। और इसे यहाँ पर ना मैं डबल बॉयलर में मेल्ट कर रही हूँ। आप चाहें तो यहाँ पर ओवन का भी यूज़ कर सकते हैं। तो बस इसे लगातार चलाते रहिएगा और देखते देखते हमारी जो चॉकलेट है वो अच्छे से मेल्ट हो जाएगी। तो देख रहे हैं आप कि हमारी चॉकलेट जो है वो मेल्ट होना यहाँ पर शुरू हो गया ही है। तो बस अब मैं इसे ना गैस से हटा लेती हूँ और इसे लगातार चलाते रहेंगे ताकि जो इसमें सिंगल चॉकलेट भी चंक्स ना रहें। तो बस इसे अब मैं ना एक बाउल में शिफ्ट कर रही हूँ और इसे ना हम ठंडा होने देंगे। तो जब तक हमारी चॉकलेट ठंडा हो रही है ना तब तक कि दूसरी तरफ हम चलते हैं अपना Sponge चेक कर लेते हैं। तो कुल ना चालीस मिनट हो गए हैं और आप देख रहे हैं कि हमारा जो Sponge है काफ़ी अच्छे से फूल गया है। तो इसको ना हम चेक कर लेते हैं इस तरीके से एक टूथपिक की सहायता से। तो देखिए बिल्कुल क्लीन है ये। तो मैं इसे ना कढ़ाई से बाहर निकाल लेती हूँ और इसे अपने किचन टॉवल से ढक करके रख देंगे ताकि जो टॉप की लेयर है ना वो हार्ड नहीं पड़ेगी और ये अच्छे से ठंडे हो जाएंगे। उसके बाद ही हम इसे डीमोल्ड करेंगे। और दूसरी तरफ ना हम फ्रॉस्टिंग के लिए क्रीम तैयार कर लेते हैं, जिसके लिए दो तिहाई कप ना heavy whipp cream ले रही हूँ एक बाउल में। बिल्कुल ठंडी क्रीम है ये। साथ में ना अब मैं इसे विप करूँगी, तब तक हमें इसे विप करना है जब तक कि हमारी जो क्रीम है ना वो सॉफ्ट पीक नहीं बन जाती। शुरुआत के ना लो स्पीड से लेकर उसके बाद ही आपने हाई स्पीड बढ़ानी है इसकी, जैसा कि मैंने पहले भी बताया है। तो सॉफ्ट पीक बनने लगी है, देख रहे हैं आप। तो अब मैं इस स्टेज पर ना हमारी जो मेल्टेड चॉकलेट थी उसे हम ऐड करेंगे। तो मैं यहाँ पर ना एक बड़े चम्मच के करीब ऐड कर रही हूँ, यानी कि दो छोटे चम्मच चाहिए। और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि क्रीम में ना अच्छे से चॉकलेट मिक्स हो जाए। आप चाहें तो एक या दो चम्मच ना और चॉकलेट ऐड कर सकते हैं अगर आप चाहें तो।
तो बस अच्छे से स्टिफ पीक बनने लगी है और चॉकलेट हमारी देख रहे हैं आप कि फ्रॉस्टिंग की जो क्रीम है तैयार हो गई है। अगर बॉल को उल्टा कर रही हूँ तो ये नीचे नहीं आ रहे हैं। और दूसरी तरफ हमारा जो Sponge है ना वो भी काफ़ी अच्छे से ठंडा हो गया है। तो इस तरीके से मैं यहाँ पे फ्रॉक से इसे ब्रेक कर रही हूँ। आप चाहें तो यहाँ पर नाइफ़ का भी यूज़ कर सकते हैं और इसे अच्छे से हम ब्रेक कर लेंगे। और इसके ऊपर ना तैयार किया हुआ जो हमने मिल्क का मिक्सचर बना के रखा था ना वो काफ़ी अच्छे से ठंडा हो गया है। तो इस पर हम पोर कर देंगे और इसे ना आधे या एक घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे ताकि जो मिक्सचर है ना वो Sponge में अच्छे से ऑब्जर्व कर ले। तो बस फ्रिज से ना एक घंटे के बाद मैंने बाहर निकाल लिया है और देखिए कितने अच्छे से इसमें जो मिक्सचर था वो इसमें सोक कर लिया है। तो अब हम इसे ना डीमोल्ड कर लेते हैं एक प्लेट पे ताकि हमें फ्रॉस्ट करने में आसानी हो जाएगी। तो बस इस तरीके से अब हम इसमें जो क्रीम तैयार की थी ना इसके टॉप की लेयर पे हम अप्लाई कर लेंगे। अच्छे से हमें अप्लाई करना है चारों तरफ से टॉप की लेयर पे इवन तरीके से। और ध्यान दीजिएगा हमें साइड्स पे लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम इसे ना सिर्फ टॉप पे ही लगाएंगे। तो इवनली हमें चारों तरफ से अच्छे से इसे स्प्रेड कर लेना है। तो बस क्रीम हमने अच्छे से टॉप पे देख रहे हैं आप कि लगा लिया है। थोड़ी सी थिक लेयर मैंने यहाँ पे रखी है। तो इसी तरीके से ना आपने भी रखना है। और टॉप पे थोड़ा सा मैं यहाँ पर यानी कि दो बड़े चम्मच मैंने Coco powder के लिए हैं और इस तरीके से ना एक छन्नी से मैं इसके ऊपर डस्ट कर लेती हूँ। तो चारों तरफ से ना अच्छे से हमने इसे डस्ट कर लेना है। आप इसके बगैर भी इसे यूज़ कर सकते हैं, यानी कि आप ऐसे भी इंजॉय कर सकते हैं। तो बस आप देख रहे हैं कि हमारी जो chocolate milk cake है तैयार हो गई है। अब हम इसे थोड़ा सा शेप दे लेते हैं। तो इसे ना मैं थोड़ा सा शार्प शेप दूंगी, तो इसे कटिंग कर लेती हूँ साइड से। तो बस चारों तरफ से ना हम थोड़ा थोड़ा करके एक पतली सी लेयर कट कर लेंगे जिससे ये इवन दिखेंगे। तो बस देख रहे हैं आप कि हमारी चॉकलेट कितनी अमेजिंग दिख रही है। तो मैं यहाँ पर ना पेस्ट्री के शेप में कट कर रही हूँ। आप चाहें तो स्क्वायर शेप में कर सकते हैं या फिर जैसा आपको पसंद हो अपने अकॉर्डिंग। बहुत ही मॉइस्ट बना है ये। तो बस इसे मैं एक प्लेट में सर्व कर लेती हूँ एक पीस। तो देखा दोस्तों कितना सिंपल था, आसानी से हमने इसे बना लिया। बहुत ही टेस्टी बने हैं ये। तो I hope दोस्तों आपको मेरी रेसिपी पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।